नमस्काल दोस्तों जैवाल पॉइंट के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत हैं देखे फ्रेंड्स एससी सीजियल के एडमिट कार्ड आपके आउट हो चुके हैं और काफी लोगों का तो है डमिट कार्ड आता ही नहीं वो उसके दोर पीछे वीजन है कि वो सभी लो आपको हो जाएगा लेकिन इसके लावा पीड़ाबलो डी के के साथ दूसरी समझ जा रही है फॉर्म रिजेक्ट नहीं है फॉर्म तो एकसेप्ट है देखिए जब आप सीजियल का फॉर्म पर रहे थे तो काफी लोगों ने मेरे से कुशन पूचा था जैसे मैं इस फॉर् परसेंट इन के टेगरी ओफ ब्लाइंड नेस लोकलमेटर डिसेवल्टी बोथ आप सफेक्टिड यानि कि बी एंड सेलेफर पाल से क्या आप येस हैं या नो तो यहाँ पर एट्टी परसेंट लोगों ने क्या कर दिया बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनों नहीं यहाँ पर कर दिया लेकिन मैंने तब भी काफी मेरे पास जो फॉर्म आये थे मैंने उसी टाइम कहा था कि आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ नहीं करना यहाँ नो करना है खास करके ओये वाले इस तरीके के जो थे वो कही नहीं कहीं थे और मैंने उन सभी को कहा था कि आपको आपने बड़े नुकसान है handicap category को दो नुकसान उनको है जिनके ने फॉर्म में गलती कर दी उनको भी नुकसान है और साथ में उन लोगों को नुकसान है जिन लोगों ने फॉर्म में गलती नहीं की सही है उन लोगों के साथ क्या नुकसान है और उन लोगों के साथ दोन लोगों मैं आपको बताऊंगा देखे इसमें क्या हुआ है जिन लोगों ने yes कर दिया है उनको 20 मिनट एक्षटर मिल कई है यानि कि एक घंटा 20 मिनट उनको मिली हुई है यह वो कहीं न कहीं स्क्राइब वाले बंदे हैं या उनको सेलेवर पाल से है उनको दिक्कत है पढ़ने में रीड करने में राइट करने में दिक्कत है तो उनको 20 मिनट एक्षटर मिल चुकी है 20 मिनट यहां पर एक्षटर मिल चुकी है लेकिन उनको डेवी में कहीं न कहीं बाहर निकाल दे जाएगा और दूसरा उन लोगों को नुक्सान क्या है उन लोगों को इनकों जैसे नुक्सान है जैसे ये 20 मिनट में मिलेंगे मान लीजिए किसी को प्रोपर एक गंटा मिल रहा है वो 50 कोश्चन कर रहा है तो ये क्या करेंगे ये 60 कोश्चन करेंगे start question करेंगे तो अभी तो cut off इसी के साब से आएगी फिर final में cut off तो पहली बार ही जटका लग जाएगा तो फिर वो थोड़ा सा दिक्कत करेगा ठीक है दोस्तों इसमें जो preams की cut off आएगी वो कही न कहीं दिक्कत करेगी ऐसे candidate काफी सारे होंगे ठीक है इस बार यह गड़बड हुई है और यह सिर्फ एक से नहीं हुई काफी लोगों से हुई है कमेंट भी आ सकते हैं तो देख लीजिएगा तो इन लोगों के जैसे यह exam देने जाएंगे लेकिन यह कहीं पर निकलना पड़ेगा क्योंकि इन ले लिए जबकि यह normal candidate है और इनके साथ ऐसी गलती हो चुकी है अब गलती इसको कुदा कैसे सुदारा जा सकता है अब तो chances बहुत ना के बराबर हैं कि यह आपका ठीक हो जाए क्योंकि SSC कभी भी ऐसे ठीक नहीं करता जो फों हो चुका है उसको रिजेक्ट करता है उसके बाद सही नहीं करता और नहीं कोई उसने पहले क्या था पहले तो changes की date भी नहीं आती थी अब इसी वज़े से 200 रुपे उन्होंने लिए वे हैं दो बार उन्होंने उप्संदिया है कि 200 200 रुपे ले आप तीन बार चेंज कर सकते हैं जो उनकी चेंज डेट आई थी कि आप इस डेट पे चेंज कर सकते हैं इस पर आपको दुबार से site खुलेगी form आपका दुबार से खुलेगा लेकिन तब भी लोगों ने नहीं किया तो अब तो या तो आप एक बार मौर्मेंट के द्वारा मौल दया ठीक है कि मौल दया तो 40% से उन्होंने भी एस कर दिया है ठीक है दोस्तों लेकिन यह सिर्फ जो है लोकोमोटर डिसिबिल्टी हाँ पर यह बीए भी तो था देखना था आपको और यह ब्लाइंडनेस और यह सेलेबर पाल से भी आपको देखना था तब जा करके आपको फॉर्म सही माना जाता अब तो देखी चलिए जो भी आपकी इच्छा हो एक्जाम देना है नहीं देना है लेकिन फिर भी कंफूजन आपके मनमें बढ़नी रहेगी जिससे तैयरी पर भी ए देख लीजिए को थोड़ा सा आप मेल बगएर करके देख लीजिए अगर कुछ ओप्शन हो जाए कुछ सही हो जाए तो मुझे नहीं लगता वैसे हो भी कुछ होने वाला है पर फिर भी एक बार कोशिस करने में क्या जा रहा है क्या पता आपकी किसमत ठीक हो आपका झापने वाजस्तू